सत्य के बारे में अब तक सुना है, सत्य के बारे में अब तक सुना है, आया समय सत्य सुनने का खोजी, आया समय सत्य सुनने का खोजी।
सभी को शुभेच्छा। happy thoughts. शरीर एक आईना। इस संदेश द्वारा अब तक हमने हमारा शरीर किस प्रकार का आईना है, हमें यह शरीर किस उद्देश्य से मिला है, इन महत्वपूर्ण बातों को समझा। आइए अब सत्य प्राप्ति की ओर अगला कदम बढ़ाएँ। संदेश के इस भाग में हम कुछ उदाहरणों और एनालॉजी द्वारा शरीर को आईना बनाकर स्व अनुभव में रहने की कला सीखें।
मनोशरीर यंत्र क्या है? मनोशरीर यंत्र है आईना। शरीर आईना है तो कैसा आईना है? आप अपने आपसे पूछोगे, मेरा शरीर कैसा आईना है? क्या मुझे वो पूरा दर्शन करवाता है या आधा अधूरा दर्शन करवाता है? कई लोग जीवन भर खोज करते रहते हैं, खुद को नहीं जान पाते और कुछ गलत तरीकों में लग गए, गलत विधियों में लग गए, तो वही करते रहेंगे। उन विधियों का लाभ मिलेगा मगर तेज लाभ नहीं मिलेगा। तेज लाभ मिलना चाहिए। कई सारी ध्यान पद्धतियाँ हैं, किसी से एकाग्रता बढ़ती, किसी से विल पावर बढ़ता है, किसी से आपकी पर्सनैलिटी में बदलाहट आती है, स्टेमिना बढ़ती है, कार्य की क्षमता बढ़ती है, आइडियाज़ ज़्यादा आने लगती है। मगर वो लक्ष्य नहीं था, वो बोनस था। ये सब बोनस में चीज़ें आती हैं। आपकी क्षमता बढ़ना, आइडियाज़ आना, एकाग्रता बढ़ना, ऑब्जर्वेशन बढ़ना, विल पावर बढ़ना, पर्सनैलिटी में तेज आना, ये बोनस है। आप उसके लिए नहीं कर रहे थे, आप कर रहे थे स्वयं को जानने के लिए, ताकि जो मैं हूं वही बनकर निर्णय लूं। मेरे जीवन के सारे निर्णय वहीं से आए, तेजस्थान से आए, स्व अनुभव से आए।
तो तेजस्थान क्या है? वही अनुभव जिसको एक स्थान के नाम से, कि उस स्थान पर रहकर ही वो होता है, इसलिए उसको स्थान नाम दिया। इससे कोई शरीर पर न पकड़ ले कि ये शरीर पर कोई जगह है, ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है जहाँ से self जुड़ा शरीर के साथ। योग, ये योग हुआ, मगर ये शरीर पर नहीं है, शरीर की वजह से पता चलता है। शरीर पर नहीं है, शरीर की वजह से पता चलता है। तो इस तरह इस बात पर काम शुरू करेंगे। शरीर को आईना बनाकर जब आप ध्यान में बैठोगे, सवाल पूछोगे मैं कौन हूं, और अंदर से जवाब आएँगे। पहले कौन से जवाब आएँगे? जो सुने सुनाए हैं, रटे रटाए हैं, शरीर से संबंधित काला गोरा, हिंदू मुसलमान, पिताजी माँ, पत्नी, हस्बैंड, विद्यार्थी, कर्मचारी, व्यापारी, ऐसे अलग-अलग जवाब आते जाएँगे। मगर फिर देखोगे कि धीरे-धीरे वो सब लेवल्स हटते गए, आप उस केंद्र पर पहुँच जाते हैं। उस केंद्र तक पहुँचने के लिए आपको ये सवाल पूछना है और बहुत जल्दी पता चलेगा ये सवाल नहीं जवाब है, क्योंकि ये सवाल पूछ कौन रहा है? क्या शरीर पूछ रहा है ये सवाल मैं कौन हूँ? शरीर को जानने की जरूरत नहीं है। शरीर है लाश, शव, उसको जानने में कोई रुचि नहीं है। क्या ये सवाल मन पूछ रहा है? क्या ये सवाल बुद्धि पूछ रही है? या इनको चलाने वाला self जो जागना चाहता है अब, वो सवाल पूछ रहा है। तो पूछने वाला ही कैसे जवाब बनता है? जो पूछ रहा है वही तुम। तो ये कन्विक्शन होने के लिए आपको शरीर को आईना बनाना सीखना है और बार-बार खुद को याद दिलाना है कि ये शरीर मेरा आईना है। आईने के सामने कैसे बैठें ताकि वो अपना दर्शन करवाए। आईने के ऊपर अगर धूल है तो उसको आप साफ करोगे। कार की स्क्रीन पर अगर धुंध है तो आप वाइपर चलाते हो understanding के, उसी कार में जाना चाहते हो, क्योंकि साफ-साफ दिखना चाहिए। मान्यताओं की धूल हटनी चाहिए। मानकर बैठे हैं ऐसा ऐसा होना शुभ, आईने के हाथों में खुजली होना, पैसा लेकर आएगा या इसकी ये आंख फड़कती है तो अपशगुन हो जाएगा, ऐसी अनेकों मान्यताएं शरीर के साथ। तो फिर वही धोखा होता है कि ये मैं शरीर हूँ, तो ये आईना साफ करना है। कैसे साफ हुआ? आपने सुना, श्रवण किया, सत्य श्रवण, माया का श्रवण नहीं। माया तो चाहेगी आपको प्यास लगे तो थम्सअप पियो, पानी पियो, वो कभी नहीं चाहेगी, वो चाहेगी ड्रिंक्स लो। सत्य श्रवण, जहां आपको पता चला कि ये मात्र आईना है, इसमें आपका दर्शन हो रहा है और हर समय हो रहा है। एक क्षण भी ऐसा नहीं जिसमें आप स्व अनुभव नहीं कर पाओ। मगर कोई कहे कि हमें क्यों नहीं होता, क्योंकि उसके साथ जो समझ चाहिए वो मिसिंग है। समझ बढ़ाई जा रही है तो आप अपने तेजस्थान पर पहुंच रहे हो। चलो निर्णय लेना है, पहले तेजस्थान पर जाओ, वहां से हम क्या निर्णय लें, तो वहां से याद आएगा मैं कौन हूं, और फिर निर्णय होगा तो वो सही जाएगा। धीरे धीरे आपको हैबिट पड़ेगी हर प्रॉब्लम के लिए, हर समस्या के लिए, हर निर्णय के लिए। कहीं पर भी हो आप, एग्जामिनेशन हॉल में हो या घर में हो, ऑफिस में हो, कार्यालय में हो, आप चाहोगे कि मैं जो हूँ वही बनकर निर्णय लूँ। तो ये कब होगा? जब शरीर आईना बनने लग जाएगा और आईने के डिजाइन में उलझना हम बंद करते जाएंगे। ऑलरेडी जो पैटर्न्स है उन पैटर्न्स को तोड़ते जाएंगे। पैटर्न्स कब तोड़ोगे? जब ये क्लियर होगा, प्रकाश में आएगा। मान्यताएं कैसी होती है? प्रकाश में आते ही वो भाग जाती है, वरना छुपी रहती है अंदर। तो एक एक करके सभी मान्यताओं को आपके सामने लाया जा रहा है और आप मुक्त होते जा रहे हैं। अपने आप को जानना सबसे इम्पोर्टेंट है और उसके लिए हमारे निर्णय कैसे निकल रहे हैं, मैं शरीर हूँ इस भावना से, या वही ईश्वर कहें, Self कहें, मैं हूँ जो ये सारे कार्य कर रहा है, जिसकी लीला चल रही है। तो फिर आप देखोगे प्रेम, आनंद, मौन बहुत आसानी से आपके द्वारा अभिव्यक्त होगा। शरीर अलग-अलग होते हैं, अभिव्यक्ति अलग-अलग होती है। कोई शरीर शब्दों में ज़्यादा अभिव्यक्ति करता है, कोई शरीर कर्म से ज़्यादा अभिव्यक्त करता है, सेवा से ज़्यादा अभिव्यक्त करता है, कोई नृत्य करता है, कोई दोहे लिखता है, दोहे गाता है, अभंग कोई गाएगा।
कोई पुस्तकें लिखेगा, ज्ञानेश्वरी लिखेगा। अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग अभिव्यक्तियां होती है, मगर उससे धर्म बन जाते, अलग-अलग संप्रदाय बन जाते, लोगों को लगता है ये अलग है, ये अलग है। एक्चुअली अलग-अलग नहीं होता कुछ भी, वही है सब, मगर अभिव्यक्ति अलग-अलग ढंग से होती है। तो इस समझ के साथ आपके निर्णय सारे सही होने वाले हैं, आप अटकने वाले नहीं हैं, हर दिन अपना दर्शन करने ही वाले हैं।
संदेश का शेष भाग छोटे से अंतराल के बाद।
महा आसमानी निवासी शिविर मनन आश्रम पर आयोजित किया जाता है। यह आश्रम पुणे शहर के बाह्य क्षेत्र में पहाड़ और निसर्ग के असीम सौंदर्य के बीच बसा है। इस आश्रम में पुरुष और महिलाओं के लिए अलग-अलग कुल मिलाकर 800 से 1000 लोगों के रहने की व्यवस्था है। यह आश्रम पुणे शहर से 17 किलोमीटर की दूरी पर है। हवाई अड्डा, हाईवे और रेलवे से पूना में आप आसानी से आ सकते हैं। इस 5 दिवसीय शिविर में खोजी केवल सत्य श्रवण द्वारा आत्म साक्षात्कार की मंजिल तक पहुंचता है। इस यात्रा में खोजी कुछ नियमों और वचनों का पालन करते हुए हर दिन अंतिम सत्य की तरफ बढ़ते जाता है। स्व अनुभव की इस यात्रा में खोजी को मैं कौन हूँ, इस पृथ्वी पर क्यों आया हूँ, मोक्ष यानी क्या, क्या मोक्ष इसी जीवन में संभव है? इन सवालों के जवाब अनुभव से प्राप्त होते हैं। sirshree बहुत ही सीधे और सरल शब्दों में आज की भाषा में अंतिम सत्य को उजागर करते हैं। अब आइए हम एक खोजी से इस शिविर के बारे में उनके अनुभव जानें।
Happy thoughts.
Happy thoughts.
एक, अ, एक मेरा मिशन है लाइफ विदाउट मेडिसिन, मतलब जिसमें मैं मानता हूँ कि इस दुनिया में किसी भी एनिमल्स को दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो हम इंसानों को क्यों पड़नी चाहिए। बेसिकली मैं होम्योपैथी से किया है, लेकिन एजुकेशन लेकिन अभी इस पे मैं कन्वर्ट हो रहा हूँ, तो उसी के लिए मैं ड्रगलेस मेथड और माइंड के ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ, तो उसी में मैं आया था। और मेन प्रोडक्ट तो अभी सभी को पता ही यहाँ क्या मिल रहा है, लेकिन एक बाई प्रोडक्ट मैं बताना चाहता हूँ जो बुक में दिया गया है कि 50% बीमारियाँ साइकोसोमेटिक होती है, लेकिन मैं कहना चाहूँगा अभी मेडिकल साइंस ने भी ये मान लिया है कि 50 नहीं 80% बीमारियाँ साइकोसोमेटिक होती है, जो टेंशन की वजह से होती है सिर्फ।
Yes, yes,
और धीरे धीरे मेडिकल साइंस पहले 50-60 से बढ़ रहा है, और, और मेरी तो रिसर्च कह रही है कि 80 भी नहीं, इससे भी 90 के ऊपर ये जाएगा, मतलब पक्का आंकड़ा, क्योंकि माइंड ही ये रूट में है और यहाँ पर वो रूट को ही रोका जा रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ,
मतलब अगर ये अगर शिविर को अप्लाई करते हैं लोग, मतलब तो उनकी 80% बीमारियाँ अपने आप रुक जाएगी।
यस,
मतलब प्रिवेंटिव हम कहें, जैसे आपने कहा कि प्यास लगने के बाद में कुआँ खोदने से पहले खोदना चाहिए, तो उस स्टेज पे हार्ट अटैक कहो, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर सब रुक सकता है लोगों का, होने से पहले ही प्रिवेंटिव हो सकता है।
यस,
ये बाई प्रोडक्ट हुआ, मेन प्रोडक्ट तो आप सब बता ही रहे हो जो मिल रहा है, तो ये ज़बरदस्त बाई प्रोडक्ट है और सबने इसका लाभ लेना चाहिए।
यस, हाँ, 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 बढ़िया।
अब आइए हम संदेश का शेष भाग सुने।
जैसे एक गांव है जिसके चारों तरफ दीवार है, गोल दीवार चारों तरफ, गांव बीच में दीवार जो है, बाहर से देखोगे तो आईना है, चारों तरफ घूमोगे तो आपको अपना दर्शन होगा। उस गांव के चारों तरफ दीवार की परिक्रमा करोगे तो अपना दर्शन होगा। मगर उसमें बात क्या है कि उस आईने में है छेद, होल, होल छेद है उसके अंदर, अलग-अलग जगहों पर छेद है। अभी आप उस गांव की तरफ जा रहे हो तो आपको मालूम है कि मुझे अपना दर्शन करना है, मगर जैसे ही आप नज़दीक पहुंचे आईने की तो छेद है तो उत्सुकता होती, क्या है अंदर, तो अंदर देखने लगते। अंदर देखते तो क्या देखते हैं कि अंदर लोग जी रहे, चल रहे, उठ रहे, बैठ रहे, काम कर रहे, सब चल रहा है। उसमें आपका भी एक डुप्लीकेट दिख रहा है, तो आप पूरी देर उसको फॉलो करते रहते, किधर गया, क्या कर रहा है, उठा बैठा, इसने उसको गाली दी, इसने ये किया, बड़ा गुस्सा आते रहता है। आप हो बाहर, आपके डुप्लीकेट के साथ जो चल रहा है आप ही उसी में लगे हुए हैं। कल्पना करके देख रहे हैं ना कैसी पिक्चर होगी, आप अपने आप को देख रहे हो अंदर, पर वो मनोशरीर यंत्र, और आप कर रहे हो दर्शन अपना। आपको थोड़ा दीवार से दूर होना पड़ेगा, वरना छेद के साथ लगे रहोगे तो अपना दर्शन नहीं होने वाला। तो ये ज्ञान नहीं होता तो क्या होता है, इंसान लगातार उस आईने के साथ चिपका ही रहता है, फेविकॉल लगाकर चिपका ही रहता है। मन वो फेविकॉल है, तोलू मन, जो चिपका के ही रखता है। अब इस फेविकॉल को ज्ञान के थिनर के साथ पिघलाया जाता है, थोड़ी सी दूरी बनाई जाती है, थोड़ी सी भी दूरी बनी तो अपना दर्शन होगा, जो मूल पर्पस था। आदत की वजह से वापस वापस छेद में देखोगे तो जो आईना आप इस्तेमाल कर रहे हो उसमें छेद है और उससे दुनिया दिख रही है और उसी में हम लगे रहते हैं। थ्री डी दुनिया दिख रही है तो सब रियल भाषित होता है, उसके अंदर हम घुसे रहते हैं, बाहर आई नहीं बातें हैं। तो अच्छा है ये बातें आज आप सुन रहे हो एनालॉजी के द्वारा। एनालॉजी है ना ये, ऐसा कोई गांव होता नहीं है बाहर जिसमें ऐसी आईने की दीवार हो। मेरे कोई एनालॉजी बताते थोड़ा समझ में आता है, दीवार में कौन सा संगीत बजता है, कौन से सांप बिच्छू गधे आ जाते हैं, चारों तरफ क्या होता है, किस तरह के लोग जमा होते हैं। तो कोई एनालॉजी बताई तो आपको समझ में आता है कि एक्चुअली में क्या अर्थ है। एक्चुअली में ये हमारे बारे में बताया जा रहा है, उसको हम समझेंगे कि हम अब इस आईने का अच्छा उपयोग करेंगे।
अब समझो आपका आईना गर्म हो, मौसम की वजह से, किसी भी कारण से गर्म है, तो गर्म आईने के सामने आप खड़े हो जाओगे तो क्या आपको आपकी शक्ल दिखाई नहीं देगी? आपकी शक्ल दिखाई देगी ना। आईना गर्म है तो क्या हुआ, मुझे मेरा दर्शन फिर भी होगा। क्यों होगा? आईना तो गर्म है। आप कहेंगे हाँ होगा, क्योंकि आप उस आईने से थोड़ा दूर हो तो दर्शन होगा। तो कभी आपके शरीर में क्रोध होता है, यानी उस वक्त क्या है, आईना गर्म है, क्रोध है, आईना गर्म है, मगर फिर भी, फिर भी वो आपको आपका दर्शन करवा सकता है। सिर्फ आपको याद आना चाहिए कि मुझे इसमें भी अपना दर्शन करना है। क्रोध में भरी हुई बॉडी, विचारों से भरी हुई बॉडी, लोग ध्यान में बैठेंगे ना, विचार विचार चलते, तो आप खुद को याद दिलाओगे ये विचार मुझे नहीं है। जिस आईने के सामने मैं खड़ा हूं, बैठा हूं, उसके अंदर विचार दौड़ रहे हैं, उसके अंदर ब्लड दौड़ रहा है। शरीर आईना है ना, इसके अंदर ब्लड भी दौड़ता है, सांस भी दौड़ती है, विचार भी दौड़ते हैं, मगर उसके सामने जो है वो विचार नहीं है, वो निर्विचार अवस्था है। वहां से ये जाना जा रहा है, साक्षी भाव से जानकर साक्षी बना जा रहा है। लोग साक्षी भाव तक ही रुक गए, उसके आगे बढ़े ही नहीं, पूरी समझ नहीं है तो लोग साक्षी बनकर रह जाते। मगर साक्षी क्यों बनना था? साक्षी बनने के लिए। स्व का साक्षी, स्व का दर्शन, साक्षी से साक्षी की यात्रा है यह, हेड से हार्ट तक की यात्रा है। तो आईने में गुस्सा हो, आईने में विकार हो, आईने में विचार हो, फिर भी आईना आईना है, वो आपका दर्शन करवा सकता है। सिर्फ आपको याद आना चाहिए। यहाँ कर जो सेवा का मौका दिया उसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। happy thoughts.
संदेश में बताए गए उदाहरणों और एनोलॉजी द्वारा हमने समझा कि हमारा शरीर एक उच्चतम निमित्त है, जिसके जरिए हम स्वयं को जानकर अपना अनुभव कर पाते हैं। हमें शरीर को आईना बनाने की कला सीखनी है। सत्य श्रवण, पठन और मनन हमें स्वयं पर लौटने में मदद करते हैं। साथ ही हमने जाना कि जब हम तेज स्थान पर रहकर स्वदर्शन करते हुए निर्णय लेंगे, तब वे सही और उच्चतम ही होने वाले हैं।
TejGyan संदेश की इस श्रृंखला के अगले भाग में हम विरोधाभास विचार नियम की शक्ति, इस बहुत ही गहरे और महत्वपूर्ण संदेश को सुनने वाले हैं। यह संदेश आपको विरोधाभास विचार नियम की वह शक्ति प्रदान करेगा जिसके उपरांत आप यह महसूस करेंगे कि जिस उद्देश्य से आप पृथ्वी पर आए हैं वह उद्देश्य अब पूरा होने लगा है। तो इस नियम को समझने के लिए संदेश का जरूर लाभ लें। धन्यवाद।